दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है RN Kushwaha चैनल में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को अक्टूबर और नवंबर के महीने में कौन कौन सी सब्जी लगाएं उसके बारे में आपसे बात करूंगा। दोस्तों सब्जी की अगर हम बात करें तो सब्जी कम समय में पैसा आपको देने वाला है, क्योंकि आप बहुत अगर लंबी खेती करते हैं, जैसे कोई फ्रूट की खेती करते हैं तो वो छः महीना साल भर बाद आपको उसका आउटपुट मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर सब्जी की खेती लगाते हैं तो बहुत ऐसे सब्जियां हैं जो आपको एक महीना से डेढ़ महीना के अंदर में आउटपुट देना शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपको बहुत सख्त पैसे की ज़रूरत है, जल्दी ज़रूरत है, तो आप कुछ ऐसे ही सब्जियों को लगाइए ताकि जिसे आपसे एक से डेढ़ महीना में आपको सब्जी मिलना शुरू हो जाए और उन सब्जियों को आप मंडी में लेके जाइए तो अच्छे दामों पे उसको आप बेचिए ताकि आपके पास कुछ पैसे की जो आवश्यकता है वो परिपूर्ण हो जाए। दोस्तों मैं वीडियो के लास्ट में एक आपको ट्रिक बताऊंगा, इस ट्रिक को आप इम्प्लीमेंट करिएगा तो आपकी खेत से कुछ भी फसल आप लगाएंगे तो वो फसल आपकी दोगुनी तेगुनी बढ़ के आएगी। दोस्तों आप इस वीडियो को छोड़ के जाइएगा नहीं, RN Kushwaha यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब के साथ साथ अगर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो आपको लगातार मिलता रहे। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले आलू। आलू की खेती दोस्तों आप करें, आलू की खेती बड़े पैमाने पे करेंगे तो आप देख रहे हैं इस समय इस समय आलू इतने महंगे बिक रहे हैं कि तीस रुपया से लेके चालीस रुपया प्रति केजी आपको आलू बिक रहा है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप आलू लीज पे ज़मीन लेके भी लगाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको फ़ायदे वाली ही बात होगी, घाटा उसमें मिलने वाला आपको नहीं है। नहीं तो आप देख लीजिए आलू इस समय बहुत ही महंगा है और आलू परचेज करके आप लगा भी सकते हैं। लगाने के बाद आपको फ़ायदा ये होगा कि आप उसको स्टोर भी कर सकते हैं। स्टोर करेंगे तो कहीं ना कहीं आप उसे छः महीने बाद उसको निकालेंगे तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट हो सकता है। दोस्तों इस समय जो भी व्यक्ति आलू स्टोर किया रहा होगा उसे बहुत ज़्यादा ही मुनाफा हुआ होगा। दोस्तों आलू के बाद अब लगा सकते हैं हरा प्याज। ये समय दोस्तों अक्टूबर जो महीना है हरा प्याज लगा सकते हैं। हरा प्याज आप लगाएंगे तो प्याज आप देख रहे हैं दोस्तों इसमें प्याज भी बहुत महंगा है, तीस रुपया से पचास रुपये पर केजी आपको प्याज इस टाइम मिल रहा है। दोस्तों तो आप हरा प्याज को लगाइए, हरा प्याज लगा देंगे तो बाहर से आपको प्याज खरीदने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप खुद उस प्याज को घरों में इस्तेमाल करिए और सब्जी आप में डाल के उसको बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है दोस्तों। दोस्तों आपको बता दें कि हरा प्याज को आप बड़े लेवल पर भी खेती कर सकते हैं क्योंकि कम समय में आपको इसे पैसा मिलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों डेढ़ से दो महीना में आप यहाँ से अगर बड़े पैमाने पे खेती करते हैं तो दो से तीन लाख फिर निकाल सकते हैं आप।
दोस्तों, आपको बता दें दोस्तों कि हरा प्याज आप खेती करिए, बहुत ही आपको यहाँ से फ़ायदा होने वाला है। बहुत किसान ऐसे हैं जो हरा प्याज की खेती कर रहे हैं और करने के बाद जो मैं आपसे दो से तीन लाख की बात कर रहे हैं, वो जेन्युइन तरीके से वो दो से तीन लाख को निकाल रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको बता दें कि प्याज की भी खेती आप कर सकते हैं अक्टूबर में। प्याज के दोस्तों अक्टूबर महीने में नर्सरी पड़नी शुरू हो गई है। ये नौ दिसंबर के लास्ट तक लोग प्याज की बुआई करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपसे बता दूं कि प्याज पिछले साल के अपेक्षा इस साल बहुत महंगी मिल रही है, क्योंकि पिछले साल प्याज साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये के जी मिला था। बीज की मैं बात कर रहा हूँ नर्सरी डालने वालों के लिए। और इस साल आप देखिए बारह सौ से चौदह सौ रुपया के जी प्याज के बीज मिल रहा है दोस्तों। दोस्तों तो समझ सकते हैं कि कितनी महंगाई आने वाली है। आप प्याज की भी खेती करिए और प्याज की खेती भी करके आप बहुत पैसे बना सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों मैं आपसे बात कर रहा हूँ अगली फसल का, फूल गोभी। फूल गोभी की खेती दोस्तों आप कर सकते हैं। फूल गोभी तो लोग जुलाई से ही लगाना शुरू कर दिए हैं, लेकिन मार्केट में ऐसी ऐसी वैरायटी आ गई है कि जैसे जैसे समय निकल रहा है वैसे वैसे उस हिसाब से वैरायटी भी मार्केट में उपलब्ध है। उस हिसाब से आप मार्केट में जाइए और वैरायटी लेकर आइए और अक्टूबर के महीनों में भी दोस्तों लगा सकते हैं, नवंबर में भी लगा सकते हैं गोभी, यहाँ तक कि दिसंबर में भी गोभी लोग लगाते हैं। दिसंबर में गोभी जो लोग लगाते हैं वो जाके फरवरी में कहीं उन्हें फल देता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों पत्ता गोभी का ये मेन समय है। पत्ता गोभी अक्टूबर के महीने में लगा सकते हैं। पत्ता गोभी इसमें लोग बहुत बड़े पैमाने पर लगा रहे हैं दोस्तों। दोस्तों मैं आपसे एक बात बता दूं कि आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा, इस ट्रिक के बारे में आप ज़रूर जानिएगा कि कौन सा ऐसा ट्रिक है जिसको मैं अपनाऊंगा तो अपनी फसल दो गुनी और तिगुनी हो जाएगी। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ पत्ता गोभी की। तो पत्ता गोभी दोस्तों आप लगाइए या घरों में भी लगा सकते हैं, किचन गार्डन में लगा सकते हैं, गमले में लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों गमले में लगाएंगे पत्ता गोभी तो एक या दो पीस आप केवल लगेगा। आप उसे ग्रो बैग में लगाइए या बहुत बड़ा जो ट्रे है उसमें आप उसमें लगा सकते हैं दोस्तों। दोस्तों पत्ता गोभी के बाद आप उसको लगा सकते हैं। आपको जस्ट उसी की नस्ल है ब्रोकली, जो ग्रीन हरा होता है। ब्रोकली की भी खेती लोग सितंबर से ही शुरू करती हैं, अगस्त में लोग लगाए थे, अगस्त से सितंबर में। दोस्तों अक्टूबर में भी ब्रोकली की खेती आप करिए। और ब्रोकली दोस्तों बहुत ही महंगा बिकता है और इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि जो आप पत्ता गोभी फूल गोभी निकालते हैं सेम उसी मात्रा में उसी फर्टिलाइज़र के रूप में भी आप इस्तेमाल करेंगे तो ब्रोकली को भी निकाल सकते हैं। लेकिन कहीं न कहीं उससे बहुत ज़्यादा आपको ब्रोकली महंगी बिकती है। और आपको बता दें दोस्तों कि ब्रोकली हर जगह बिकती भी नहीं है। आप अपने खेतों में ब्रोकली का लगाइए और लगाने के बाद आप मार्केट में इसे बेचिए, बहुत ही ज़्यादा आपको प्रॉफिट होने वाला है। दोस्तों ब्रोकली को भी आप कहीं लगा सकते हैं, किचन गार्डन, ग्रो बैग, गमले, बहुत ज़्यादा इसे गहराई की ज़रूरत नहीं है। छः से आठ इंच अगर आपके पास अगर पॉट है या ग्रो बैग है तो आप उसमें ब्रोकली, फूल गोभी, पत्ता गोभी लगा सकते हैं दोस्तों। दोस्तों उसके बाद जो अगली फसल है मटर।
दोस्तों, मटर की बुआई बहुत तेज़ी से चल रही है। मटर की तो ऐसी कुछ वैरायटियाँ आ गई है जो सितंबर के लास्ट वीक से ही शुरू हो गई है। सितंबर के लास्ट वीक से और अक्टूबर के मध्य तक वो वैरायटियाँ बुआई हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको आम वैरायटी को इस्तेमाल करना है तो अक्टूबर में मटर की बुआई करिए दोस्तों। यहाँ तक कि अक्टूबर के लास्ट तक भी मटर की बुआई करते हैं और अच्छी पैदावार पाते हैं और अच्छी पैदावार के साथ साथ उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है दोस्तों। दोस्तों, आपको बता दें कि चुकंदर को भी अक्टूबर के लास्ट में लगा सकते हैं या नवंबर के स्टार्टिंग में लगा सकते हैं चुकंदर को। चुकंदर में भी बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट होता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको बता दें कि उसके बाद अगली जो फसल है मूली है, मूली की भी खेती आप कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों इस समय भी मूली लोग लगा रहे हैं, लगा चुके हैं, लेकिन दोस्तों ये जो मूली है ये पत्तों वाली मूली है, साग के लिए वो इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो देसी वैरायटी की जो मूली है ये आपको अक्टूबर के लास्ट में या नवंबर के स्टार्टिंग में देसी जो वैरायटी मूली होती है वो आपको लगेगा दोस्तों। दोस्तों अगली जो फसल है पालक है। पालक की भी खेती दोस्तों आप कर सकते हैं। पालक की खेती करेंगे तो कम समय में आपको पैसे अधिक मिल जाएंगे और जल्दी मिल जाएंगे दोस्तों, क्योंकि सितंबर में लोग पालक की खेती करते हैं। दोस्तों एक बात आपसे बता दूं कि पालक की खेती तो लोग साल में बारह महीना करते हैं, किसी भी समय लोग पालक को उगा लेते हैं। पालक हो गया दोस्तों, धनिया हो गया, इन सब चीज़ों को किसी भी महीने में खेती लोग कर लेते हैं। और आपको बता दें कि थोड़ी सी बस केवल सावधानी बरतनी है, सावधानी बरतने के साथ किसी भी महीना में इस खेती को आप उगा सकते हैं और पैसे अच्छे खासे बना सकते हैं। दोस्तों मैं धनिया की जो बात कर रहा था, धनिया तो इतनी महंगी बिक जाती है गर्मियों के मौसम में कि आप उस तरीके से अगर धनिया की खेती करें ताकि अपने धनिया को बचा लें तो बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों ये समय तो उसके लिए ज़रूरी है कि इस समय धनिया आप लगाएंगे तो बहुत अच्छे तरीके से धनिया उग जाएगा, क्योंकि ना टेम्परेचर ज़्यादा ना टेम्परेचर बहुत लो है, मीडियम टेम्परेचर है। इसमें धनिया आप उगाइए और उगाने के बाद धनिया का स्वाद अपने घरों में आप लीजिए। दोस्तों धनिया को कहीं भी उगा सकते हैं, घरों में उगा सकते हैं, किचन गार्डन में उगा सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि धनिया को बिना मिट्टी का भी आप उगा सकते हैं, बस आपको वो तरीका टेक्निक आना चाहिए। दोस्तों उसके बाद आपको बता दें कि मेथी को भी उगा सकते हैं। मेथी भी जो फसल है ये सितंबर और अक्टूबर नवंबर के महीने में लोग उगाते हैं। दोस्तों नवंबर तो नहीं, लेकिन अक्टूबर में मेथी की खेती लोग बड़े पैमाने पे जिनको करना है वो करते हैं। लेकिन जो थोड़े से किचन गार्डन में या ग्रो बैग में लगाते हैं वो सितंबर में, अक्टूबर में, नवंबर के महीनों में भी इसको लगा सकते हैं। दोस्तों उसके बाद मैं बता दूँ आपको कि राजमा की भी लोग खेती करते हैं अक्टूबर के महीने में, अक्टूबर के लास्ट और नवंबर के स्टार्टिंग में राजमा की खेती लोग करते हैं। और राजमा की खेती दोस्तों बहुत बड़े पैमाने पर जो किसान करते हैं बहुत अच्छे मुनाफा उनको प्राप्त होता है। दोस्तों आपको बता दें कि एक मैं खेती की बात कर रहा हूँ, शिमला मिर्च।
दोस्तों, शिमला मिर्च की खेती कर रहे हैं लोग, बहुत किसान कर चुके हैं और करने के बाद उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है। दोस्तों, आपको बता दें कि शिमला मिर्च भी दोस्तों बहुत महंगा बिकता है और शिमला मिर्च की भी खेती दोस्तों आप कर सकते हैं। उसकी वैरायटी बहुत अलग अलग तरीके से आती है। आप उसकी वैरायटी अच्छी तरीके से चयन कर लीजिए अपने एरिया के हिसाब से और चयन करने के बाद आप उसको इस्तेमाल करिए और इस्तेमाल करने के बाद नर्सरी लगा के आप उसको रोपाई कर सकते हैं या आप नर्सरी परचेज करके अच्छी वैरायटी की रोपाई कर सकते हैं। शिमला मिर्च से भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दोस्तों होता है। दोस्तों, आपको बता दें कि बैगन की भी खेती आप कर सकते हैं। दोस्तों, बैगन आपको बता दें कि इस पूरे साल भर चलने वाला ये प्लांट है और आपको बता दें कि बैगन की खेती कम से कम जो किसान लगाते हैं, एक बीघा अगर बैगन की खेती आप कर दिए तो कम से कम अगर उसे आठ से नौ महीना उसकी आप देखभाल अच्छे से निराई गुड़ाई अगर करते हैं तो आठ से नौ महीना वो चलता है। और आपको बता दें कि आठ से नौ महीना का प्रक्रिया पूरा आप जोड़ देंगे तो एक बीघा से कम से कम तीन से चार लाख रुपया आपको प्रॉफिट हो जाएगा, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा रेट मिल सकता है, कम रेट मिलेगा तो वो हो जाएगा मैनेज। एक महीना दो महीना की फसल तो है नहीं, लेकिन आपको उसके लिए अच्छे दवा का इस्तेमाल करना पड़ेगा, छिड़काव करना पड़ेगा और सही समय पर छिड़काव करना पड़ेगा, ये आपको ध्यान रहे। जस्ट दोस्तों इसी तरीके से टमाटर की भी खेती है, टमाटर की खेती भी आप कर सकते हैं। टमाटर की खेती के लिए भी जस्ट आपको ध्यान देने की ज़रूरत है दोस्तों। टमाटर की खेती को मचान विधि पे आप लगा सकते हैं। मचान विधि पे लगाएंगे तो उसमें रोग कम आएंगे, फंगस कम आते हैं, पत्तियां झुलसती कम है दोस्तों, और फल फूल आपको बहुत ज़्यादा मिलते हैं। उस तरीके से टमाटर की खेती लोग ज़मीन पे भी लगाते हैं, लेकिन ज़मीन के अपेक्षा अगर मचान विधि से टमाटर की खेती आप करते हैं तो मचान विधि से आपको उत्पादन दोस्तों बहुत ज़्यादा मिलता है, क्योंकि उसमें रोग बहुत कम आते हैं और ज़मीन वाले पर रोग आपको बहुत ज़्यादा आते हैं। लेकिन आप ज़मीन वाले के लिए भी आप देख रेख निराई गुड़ाई समय समय पर करते रहेंगे और दवा का ही छिड़काव करते रहेंगे तो आपको जो ये नुकसान होने वाला नुकसान बिल्कुल नहीं होगा। जो फ़ायदा आपको होने वाला बिल्कुल फ़ायदा बहुत परिपूर्ण, बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आप नवंबर के महीने में सौंफ की भी खेती कर सकते हैं। दोस्तों आप जानते हैं सौंफ दोस्तों कितना महंगा बिकता है। आप सौंफ को लगाइए और लगाने के बाद दोस्तों आप इसको मार्केट में बेचिए, बहुत बड़े पैमाने पे दोस्तों ये बिकता है। दोस्तों आपसे बता दें कि सरसों की भी खेती लोग करते हैं। सरसों की खेती सितंबर के महीने में लोग कर चुके हैं, अक्टूबर में भी दोस्तों लोग करते हैं और नवंबर में भी सरसों की खेती लोग दोस्तों करते हैं। आपको मैं बता दूं कि एक जो फसल मैं बता रहा हूं गेहूं, दोस्तों गेहूं की जो खेती होती है नवंबर के स्टार्टिंग तक पंद्रह नवंबर तक गेहूं की लोग बुआई कर देते हैं। और आपसे बता दें कि सरसों को लोग गेहूं में मिला के लोग लगाते हैं तो उससे कहीं ना कहीं उनको फ़ायदा ये होता है कि जब गेहूं की जब हार्वेस्टिंग होने से पहले ही सरसों को लोग निकाल लेते हैं और गेहूं के बाद में हार्वेस्टिंग करते हैं। इससे फ़ायदा उनको ये होगा कि एक ही ज़मीन में दो फसल को निकाल लेते हैं, तो इनसे उनको बहुत अधिक लाभ मिलता है। दोस्तों जो गेहूं की फसल में बता दूं आपको, गेहूं बहुत ही ज़्यादा इस समय आपको बता दें कि बहुत आपको ज़्यादा देने वाला है फ़ायदा, क्योंकि गेहूं की खेती अगर आप कर रहे हैं तो गेहूं में बहुत ज़्यादा आपको मेहनत लगने वाले नहीं है, रोग भी कम लगते हैं दोस्तों। लेकिन गेहूं उनके लिए दोस्तों हैं जिनके पास ज़्यादा मात्रा में खेत है, दस एकड़, पाँच एकड़, दो एकड़। अगर कम खेत है तो मेरे सलाह उनको यही है कि अधिकतर वो सब्जी का इस्तेमाल करें और सब्जी उगा के और मार्केट में बेचें और पैसा कमाएं। दोस्तों आपको बता दें कि बहुत ऐसी सब्जियां हैं जो मैंने आपको बताने का प्रयास किया कि इन सब्जियों को आप इस्तेमाल करिए, इस्तेमाल करने के बाद अपने खेतों में लगाइए और लगाने के बाद आप पैसा कमाइए। दोस्तों दोस्तों वीडियो के शुरू में मैंने आपसे कमिटमेंट किया था कि मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा ताकि आपकी फसल दोगुनी और तिगुनी हो जाएगी। दोस्तों मैं उसकी बात कर रहा हूँ कार्बनिक खाद की। दोस्तों कार्बनिक खाद का भी आप इस्तेमाल करिए और कार्बनिक खाद के साथ साथ हरी खाद का भी इस्तेमाल दोस्तों आप अपने खेतों में ज़रूर करिए। अगर आपके पास खेत खाली नहीं है दोस्तों तो हरी खाद को कहीं दूसरी जगह भी आप लगा के और वहाँ से कट करके आप हरी खाद को उस खेत में डाल सकते हैं और डाल के मिट्टी पलट वाला हल से आप ऊपर से मिट्टी नीचे, नीचे से मिट्टी ऊपर करके आप जुताई करवा सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको बता दें कि कार्बनिक खाद का दोस्तों आप इस्तेमाल करिए, सड़ी हुई गोबर खाद का दोस्तों आप ज़रूर इस्तेमाल करिए। उसके साथ वर्मी कंपोस्ट का दोस्तों आप बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करिए। आपको बता दें कि आम कंपोस्ट की तुलना में वर्मी कंपोस्ट में दो गुना आपको पोषक तत्व मिल जाएंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप जीवामृत का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। जीवामृत आपको मैं दोस्तों बता दूं कि सिंपल तरीका है जीवामृत बनाने के। आप थोड़ा सा प्रयास करिए, थोड़ा सा मेहनत करिए, जीवामृत बहुत आसान तरीके से आपको बन जाएगा। आपको बताया दोस्तों कि 10 केजी आपको केवल गोबर लेना है जीवामृत बनाने के लिए। मैं बता रहा हूँ आपको, थोड़ी सी आप ध्यान दीजिए कि 10 केजी गोबर ले लीजिए, 10 केजी उसके बाद गौमूत्र ले लीजिए। गोबर जो लेना है वो गाय का ही लेना है। और 2 केजी आप जो सबसे ख़राब गुड़ है गुड़ ले सकते हैं दोस्तों। उसके बाद 2 केजी आप दाल ले लीजिए। उसके बाद 1 केजी पीपल के नीचे की मिट्टी आप ले लीजिए, जहाँ पे ऑक्सीजन चौबीसों घंटा वो पौधा देता है। उसके बाद दोस्तों इन सब चीज़ों को आप मिला लीजिए। मिलाने के बाद आप इसको एक महीने तक हर दिन सुबह शाम इसको मिलाते रहिए और 200 लीटर पानी में उसको घोल के और इसको आप छिड़काव कर दीजिए। दोस्तों मैं ये बताया हूँ एक एकड़ ज़मीन के लिए। दोस्तों उसके बाद मैं बता सलरी विधि का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। सलरी विधि के साथ साथ अमृत घोल का दोस्तों इस्तेमाल करिए। अमृत घोल बहुत ही सिंपल तरीका बनाना है। अमृत घोल से भी इस्तेमाल करेंगे तो आपकी मिट्टी की जो प्रतिरोधक क्षमता है बहुत दोगुनी तिगुनी बढ़ जाएगी। अमृत घोल दोस्तों बनाने के लिए सिंपल तरीका है। 20 केजी आप गोबर ले लीजिए, एक एकड़ का मैं आपको बता रहा हूँ डोज।
आपको बता रहा हूँ कि 20 केजी ले लीजिए गाय का गोबर, उसके बाद आप 50 ग्राम ले लीजिए केवल शहद, उसके बाद आप ले लीजिए 200 ग्राम गाय का घी ले लीजिए और इसमें 200 लीटर पानी मिक्स कर लीजिए। दोस्तों पहले गाय और घी, गाय का गोबर, उसके बाद घी, उसके बाद शहद को मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद उसमें पानी को मिला लीजिए। पानी को मिलाने के बाद खेत में आप छिड़काव कर दीजिए। दोस्तों देखिए इसका अमेजिंग, बहुत अद्भुत रिजल्ट आपको ज़मीन में मिलेगा। दोस्तों जो मैंने ये आपको ट्रिक बताया, ट्रिक कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और शेयर के साथ साथ सब्सक्राइब करना दोस्तों न भूलिएगा। दोस्तों मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।